अच्छा, अब हमने ये टास्क कंप्लीट कर लिया कि हम जब अपने नेम पे क्लिक करेंगे तो उसका कलर जो है फ़ॉन्ट का वो चेंज हो जाएगा। अब अगला टास्क हमारा ये है कि जब हम इसके ऊपर क्लिक करें तो ये जो है थोड़ी देर रोटेट करें, ठीक है ना। जब भी क्लिक करें तो ये जो अपनी पोजीशन पे रोटेट करें। आप लोगों ने अपने एम ब्लॉक में आ जाना है। अब यहाँ पे आप चाहें, अब अगर आपने ये ब्लॉक रिमूव करना है, ठीक है, ये आप यहाँ पे ला के प्लेस कर देंगे तो यही देखें ये डस्टबिन बनी आ रही है, आप इसको छोड़ देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है। ये आप इस तरह से ब्लॉक्स जो है वो रिमूव कर सकते हैं। अब मैंने जो है अपने इस नेम को जो है spin कराना है, ठीक है। मेरा ये आ गया block when this sprite is click, के जब मैं इसको क्लिक करूँ तो क्या हो। अब मैंने क्या करना है, उसको रोटेट कराना है, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा कंट्रोल में। अच्छा, कंट्रोल के अंदर ना आपके पास यहाँ पे ना लूप्स if else condition पड़ी होती है, ठीक है ना। अब ये वाला हम ब्लॉक इस्तेमाल करेंगे इसके लिए, रिपीट टेन। अच्छा, अब ये वाला ब्लॉक जो है, यानी जब इसके ऊपर जब हमने इमेज को जो है क्लिक किया है उसके बाद फिर इस लाइन पे आ जाएंगे, ठीक है ना। अभी हम देखते हैं इस ब्लॉक का क्या फंक्शन है। यहाँ से मैं मोशन में जाता हूँ, यहाँ पे है टर्न 15 डिग्री। अच्छा, अब होगा क्या कि जब मैं स्प्राइट जो है ये इमेज पे क्लिक करूँगा तो ये वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, चलेगा। उसके बाद फिर ये नीचे आ जाएंगे रिपीट टेन। अब ये वाला ब्लॉक चलेगा इसके अंदर 15 डिग्री। अब ये चलने के बाद दोबारा फिर हम यहाँ पे आ जाएंगे रिपीट टेन, क्योंकि टेन टाइम्स ये प्रोसेस रिपीट होगा, ठीक है ना। आपने यहाँ पे जो वैल्यू दे देंगे उतनी दे ये रिपीट होगा। फ़र्ज़ करें मैं यहाँ पे फाइव एंटर कर देता हूँ, ठीक है ना, और मैं यहाँ पे वैल्यू भी चेंज कर देता हूँ फिफ्टीन डिग्री से ज़्यादा टर्न हो, ठीक है, मैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ। अब क्या होगा कि जब मैंने इमेज पे क्लिक करता हूँ, अगर मैं यहाँ पे इमेज पे क्लिक किया, ये देखें, अब इमेज पे क्लिक किया है तो ये वाला ब्लॉक, अच्छा जी इमेज पे क्लिक हुआ है, उसके बाद रिपीट फाइव, रिपीट फाइव में आ गया है, टर्न ट्वेंटी फाइव डिग्री, एक मरतबा टर्न ट्वेंटी फाइव डिग्री जो है वो ब्लॉक एग्जीक्यूट हो गया, उसके बाद दोबारा ऊपर आ जाएगा क्योंकि पाँच मरतबा ये प्रोसेस रिपीट होगा, ठीक है। आगे आपको और क्लियर होगा, ठीक है ना, आगे आप इसको और इस्तेमाल करें तो आपको और ज़्यादा क्लियर होगा। अच्छा, अब जब भी मैं इसको क्लिक करता हूँ तो आप देखें कि हर मरतबा जो है ये रोटेट कर रहा है। अब मैं यहाँ से रिपीट जो है वो ज़्यादा भी कर सकता हूँ, मैं कहता हूँ टेन टाइम्स ये प्रोसेस रिपीट हो, ठीक है ना, और यहाँ से मैं इसकी वैल्यू ज़्यादा दे देता हूँ, ठीक है ना। ये टेन टाइम्स ये प्रोसेस रिपीट हो, यानी कि हर प्रोसेस में फिफ्टी डिग्री का टर्न आएगा। ये देखें अब ये ज़्यादा रोटेट हो रही है, क्यों? क्योंकि टेन टाइम्स ये प्रोसेस रिपीट हो रहा है, यानी कि आप यूँ समझ ले दस मरतबा ये फिफ्टी डिग्री जो है वो घूम रहा है।
ये टास्क भी हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इसको आप अपने टास्क जो है वो सेव भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे फाइल में जाएं, सेव टू योर कंप्यूटर, यहाँ पे क्लिक करके आप इसको अपने पीसी में सेव भी कर सकते हैं इस कोड को, ठीक है।